साइंस टेकनोलोजी और इन्वेंशन की दुनिया में आपका स्वागत है वक्त बदलने के साथ साथ मसीनों की दुनिया में भी बड़े बदलाव हो चुके हैं जो समय की बचत तो करते ही हैं इंसानों का काम भी आसान कर देते हैं आज के इस वीडियो में आप देखेंगे ऐसी अमेजिंग और पावरफुल मसीने जो आपको हैरान कर देंगी सोने बोगेन 860M ये विसाल का है हैंडलिंग मसीन 6.2 टन तक के वजन को उठा सकती है और उसकी पहुंच 23 मीटर दूर तक की है इसका विसाल हाइडरोलिक नोजल इस्तमाल के दुरान एक्क्यूरेसी के साथ काम करता है इसमें एक आराम दाया केबिन ओपरेटर के लिए बना है जो किसी भी मोसम में काम करने के लिए जबरदस्त विजिबिलिटी देता है और ये मसीन अपने बेस पर से 360 डिगरी पर गूम सकती है ये मसीन 364 होर्स पावर कैपिसिटी वाली डीजल इंजन के साथ आती है इस मसीन के टायर को डबल पत्ती वाली केबल कवर करते हैं जो किसी मेटल या एक्सिडेंट से इसे बचाते हैं रिलोकेट करने के लिए इसकी स्पीड 14 किलोमेटर पर तिगंटे की है आमतोर पर ये मसीन वेस्ट मैटिरियल फैक्टरी और कटी लकडियों को उठाने के लिए इस्तमाल की जाती है फ्लेम बेडिंग ट्रेक्टर फ्लेम ट्रेक्टर की मेन मकसद खेत की मिट्टी को नई फसल के लिए तयार करना होता है ये ट्रेक्टर अपने नोजल के जरिये आग निकालता है ट्रेक्टर के पीछे एक बड़ा गैस सिलेंडर लगा होता है जो नोजल के जरिये आग को स्प्रे की सकल में बाहर दखेलता है इस मसीन की पावर 132 होर्स पावर की है और इसके हुक्स की मैक्सिमम लोड कैपसिटी 4.6 टन की है ये हुक्स 1500 RPM की स्पीड से 522 न्यूटन मीटर तक पहुँच जाते है इस प्रोसिस को फ्लेम वीडिंग के नाम से भी जाना जाता है ये मसीन इसलिए वनाई गई है ताकि खेत में जाडियों और वेस्ट मैटीरियल को जलाया जा सके और मिट्टी को एक नई फसल के लिए तयार किया जा सके MBS18 ये मसीन पत्थरों को तोड़ने और फिर उन्हें चानने का काम करती है ये 20 से 35 तन के एक बड़े एक्सकवेटर पर इंस्टोल की जा सकती है इसके हाइडरोलिक नोजल के बकट में एक टोकरी लगी है जो बड़े पार्टिकल्स की वाइब्रेशन को रोकती है और बारीक टुकडे चान कर बाहर कर देती है जिसकी वज़े से टोकरी उठाने की कैपसिटी और भी बढ़ जाती है ये टोकरी ऐसे मैटेरियल से बनी है जो फ्रिक्सन को खत्म कर देती है और ये मसीन आसानी से ट्रांसपोर्ट भी की जा सकती है क्योंकि इसकी बेस बिल्कुल फ्लैट है इस मसीन की कैपसिटी 2.5 क्यूबिक मीटर है और इस पर लगी टोगरी की गहराईज 1.2 मीटर आम तोर पर इस मसीन का परियोग रेतिली जगह पर से पत्थरों को छानने के लिए किया जाता है कैबेज हार्वेस्टिंग मसीन बड़े पैमाने पर सब्जियों का उत्पादन करने वाले खिसान आम तोर पर सब्जियों को काटने के लिए मसीनों का इस्तमाल करने लगे हैं गोबी की फसलों की कटाई करने के लिए ये मसीन बनाई गई है ये मसीन गोबियों को जड़ से काट कर एक कन्वेयर बेल्ट के जरिये उन्हें मसीन के उपरी भाग में पहुँचाती है जहां पर इन्हें कई डोलर्स के बीश से गुजरना पड़ता है जो उपरी पत्तो और एक्स्ट्रा मैटीरियल को साफ कर देते हैं इससे आगए के प्रोसेस में गोबिया एक और कन्वेयर बेल्ट से गुजरते हुए कंटेनर में बढ़ती जाती है ये एक पावरफुल जमीन के अंदर ड्रिल करने की मसीन है ये मसीन खासतोर पर बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन साइट पर जमीनी पिलर की बुनिया डालने के लिए इस्तमाल की जाती है इस भारी बरकम मसीन का वजन 98.7 टन का है इस मसीन के इंजन की पावर 390 किलो वाट की है इस मसीन के पास फोल्डिट फीडर के साथ इसको ट्रांस्पोर्ट करना भी बहुत आसान है इसके काइनमेटिक समानतर होने के कारण ये एक चोड़े एरिया में काम कर सकती है इसकी मजबूत ड्रिल करने वाले डिस्क एफिसियंसी के साथ काम करती है इसकी ओटोमेटिक टोर्क अड़जस्टमेंट और लगतार स्पीड किसी भी तरह की जमीन में खुदाई कर सकती है आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार